Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 2 जुलाई 2021 और देख लेते हैं Indian Express के important News और Explained page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं important News की एक हाईलाइट। सबसे पहले हम Discuss करेंगे यही कि जो लोग रिटायरमेंट के बाद में कोई कंपनी ज्वाइन कर लेते हैं, कोई किसी कंपनी के बोर्ड रूम में एंटर हो जाते हैं, कोई इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के तौर पे एंट्री ले लेते हैं, तो उसी लाइन में आज ये चौथा पार्ट है। देखेंगे एक दो पॉइंट्स और इंपॉर्टेंट मिल रहे हैं। इसके अलावा ये जाइडस कैडिला का जो वैक्सीन है, डीएनए बेस्ड है, इस वैक्सीन को भी देखो अप्रूवल के लिए एक्सेप्टेंस मिलने के चांसेस हैं, तो इससे रिलेटेड Explained page पे आर्टिकल है, वो देख लेंगे। यहाँ पर हम नहीं देखेंगे कि कैसे काम करेगा, क्या कॉन्सेप्ट है इसका। दूसरी न्यूज़ फ्रंट पेज पे हम देखेंगे शी जिनपिंग का जो स्टेटमेंट आया अभी चाइना की, जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी के 100 साल हो गए स्टैब्लिश हुए उस मौके पे, तो एक ये हम देखेंगे। तीसरा न्यूज़ हम देखने वाले हैं, सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट की एक प्ली जिसमें ये बोला गया था कि सोशो इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लासेस की जो कैटेगराइजेशन को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने 5 मई को जो रूलिंग दी है, बोलो उसको रिव्यू करो, रिव्यू पिटिशन डाली थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको रिजेक्ट कर दिया। जानेंगे इस मुद्दे को। तो 3 पॉइंट तो हो गए हमारे फ्रंट पेज से। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन के 9 कंट्रीज़ ने कोविशील्ड वैक्सीन को अप्रूवल दे दिया है। कौन कौन से कंट्रीज़ है जानेंगे। इसके आगे अभी रिसेंटली जो इंडियन एयरफोर्स के बेस में बेस में जम्मू कश जम्मू में जो इंडियन इंडियन एयरफोर्स का बेस है, वहाँ पर ड्रोन्स का यूज़ करके आईईडी ड्रॉप किए गए, तो इसमें 2 इंडियन एयरफोर्स पर्सनल्स को इंजरी हुई है। तो उसी लाइन में आर्टिकल है, इसमें जानेंगे ड्रोन्स का क्या सीन क्या सीन है और LAC line of actual control जिसमें चाइना की तरफ से हम क्या क्या अभी भी एग्रेशन को देख रहे हैं या फिर का क्या स्टेटस है उसका, वो भी जानेंगे। और इसी से कनेक्ट करेंगे Explained page page पे जो आर्टिकल है जिसमें ये देखो facing up to drone challenge, ये भी हम देख लेंगे। ये जाइडस कैडिला वाला जो आ गया ये वैक्सीन, इसकी डिटेल भी देख लेंगे। और बाकी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो ज़रूर पढ़ो, नहीं हम नहीं पढ़ेंगे। इसके आगे फिलीपींस का मैप देखेंगे और मैप के साथ में ये भी देखेंगे कि अभी एक वोल्केनिक एरप्शन हुआ है, तो ऐसे में बहुत सारे मास इवैक्यूएशन करना पड़ा, वहाँ से बहुत सारे लोगों को शिफ्ट करना पड़ा सेफ प्लेसेस पे। जानेंगे क्या है पूरा मुद्दा और एक क्वेश्चन भी यहाँ से मैं आपसे पूछने वाला हूँ, वो आप ज़रूर बताओगे। इसके अलावा देखो वर्ल्ड पेज पे और कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक छोटी सी एक न्यूज़ हो रही है कि आ, पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है कि चाइना का जो वर्जन है उइगर मुस्लिम्स के साथ में जो ट्रीटमेंट अभी चाइना दे रहा है, बोला उसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये चीज़ बोली जा रही है। तो ये देखो दोगली बातें हैं, एक तरफ तो पाकिस्तान अपने आप को मुस्लिम्स का लीडर बोलता है और दूसरी तरफ उइगर्स के साथ में जो कुछ भी हो रहा है उसके लिए कहता है कि चाइना बहुत सही कर रहा है जो कुछ भी कर रहा है। ठीक है, इधर आप देख सकते हो हिस्टोरिक हीट वेव से रिलेटेड है, यूएस कनाडा में मतलब 400-500 लोगों की मौत हो चुकी है, जो कि वाकई में बहुत दुखद है। ये क्लाइमेट चेंज का एक कॉन्सेप्ट है। दूसरा, इसके मैकेनिज्म से रिलेटेड मेरे हिसाब से अब ज़रूर एक दो दिन में Explained page पे आर्टिकल आना चाहिए, तब डिटेल में समझ में आएगा कि क्या है पूरा कॉन्सेप्ट। इसके आगे देखें।
आरबीआई की जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट आई उस रिपोर्ट का एक ओवरव्यू लेंगे। दूसरा यहाँ पर हम जो आर्टिकल Discuss करने वाले हैं वो छोटा सा है कि यहाँ पीएमआई जो है वो मैन्युफैक्चरिंग का थोड़ा सा लो चला गया है, वो बताया जा रहा है। और एक क्रिप्टो करेंसीज में एक्सचेंज में अब प्रॉब्लम आ रही है, जानेंगे मुद्दा। और ओईसीडी क्या है उसके बारे में आपको खुद को पढ़ना है। और साथ में इसमें यह बताया जाएगा कि 130 कंट्रीज़ ने ग्लोबल मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स जो कि 15% फिक्स करने की बात की गई है, जो भी एमएनसीज ऑपरेट कर रही है इंटरनेशनली उनके ऊपर लगाने के लिए, तो ये बताया जा रहा है। बाकी इधर से कोई इतना ज़्यादा काम का है नहीं, बस रुपया जो है वो 23 पैसे और डिक्लाइन कर गया है डॉलर के अगेंस्ट में। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जिनको हम डिटेल में देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट फ्रंट पेज से न्यूज़ क्या है कि रेगुलेटर्स के जो हाई टेबल पे जो लोग बैठते हैं, चाहे गवर्नर हो या फिर आरबीआई के गवर्नर की बात कर रहा हूँ, उर्जित पटेल का नाम भी है यहाँ पे, चाहे आरबीआई के गवर्नर हो, चाहे फिर कोई चेयरमैन हो या कोई हेड हो किसी भी रेगुलेटर का, वहाँ से लेकर के वो कंपनी के बोर्ड रूम तक अपनी जर्नी लेकर के जाते हैं। और उसमें क्या है, प्राइस पिकिंग कि हाँ जी इरडाई का सेगमेंट है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल देखो आप, नाम है टी एस विजयन। टी एस विजयन ने हेड किया था इंडियन रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी को, वो चेयर करते थे। अब उनका फिर बाद में जैसे ही रिटायरमेंट होता है, इनका टेन्योर कंप्लीट होता है इरडाई का, इरडाई का, उसके बाद में ये ज्वाइन कर लेते हैं दूसरी कंपनीज को। और वो कंपनीज कौन सी है, वो वो कंपनीज है जिनके ऊपर इरडाई ने कभी छापा मारा था या इरडाई ने कभी इन्वेस्टिगेशन किया था। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आता है सीधा का सीधा। तो यहाँ पर अभी एक और लेयर जुड़ चुकी है कि सिविल सर्वेंट्स का ये जो सिनेरियो है वो कुछ ऐसा है कि रिटायरमेंट के बाद में वो रेगुलेटर ज्वाइन कर लेते हैं। रेगुलेटर जैसे कि कोई भी आरबीआई हो गया या फिर इरडाई हो गया, सेबी हो गया। सेबी के जो चेयरमैन रहे हैं यूके सिन्हा, ठीक है, वो भी कहीं ना कहीं अभी प्राइवेट सेक्टर के साथ में एसोसिएटेड है। तो पॉइंट क्या आ जाता है कि जब वो रेगुलेटर के चेयर कर चेयरमैन रहते हैं उस टाइम पर तो उन कंपनियों को फ़ायदा पहुंचा देते हैं, और फ़ायदा पहुंचाने के बाद में जब उनका टेन्योर कंप्लीट हो जाता है तो फ़ायदा पहुंचाने वाली कंपनी को ही ज्वाइन कर लेते हैं। तो ये एक अपने आप में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट लगातार चल रहा है, या फिर जो कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, या फिर जहाँ पर आप सिविल सर्विसेज के लिए आप काम करते हो उनके ऊपर सवाल बार बार उठाए जाना है। तो कंपनीज को ज्वाइन करना, प्राइवेट कंपनीज की डायरेक्टरशिप ज्वाइन करना, इनके बारे में हम ऑलरेडी देख ही रहे हैं, पीएसयूज की ऑलरेडी देख ही रहे हैं। इधर आप देख सकते हो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जो कि एंटी ट्रस्ट वॉचडॉग है, वो क्या देखता है कि भाई कंपटीशन सही प्रॉपरली मैनेज हो रहा है कि नहीं, कोई कंपनी प्रीडेटरी स्टांस तो नहीं ले रही है, ऐसे कदम तो नहीं उठा रही है कि बाकी दूसरी कंपनियों को बर्बाद ही कर दे। तो ये चीज़ें इंश्योर करने का काम करता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। आप देखोगे कोई भी member competition commission of India को छोड़ करके दूसरी कंपनी ज्वाइन करना चाहे तो उसको मिनिमम दो साल का कूलिंग ऑफ पीरियड देना पड़ता है। सेम चीज़ आप रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए, तो वहां पर केवल कूलिंग ऑफ पीरियड केवल एक साल का ही है। तो उर्जित पटेल जो कि आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, उन्होंने भी क्या किया है, एक साल का कूलिंग ऑफ पीरियड क्लीन किया है। और अब देखो वो ज्वाइन कहाँ पे करके बैठा है, मैं बताता हूँ आपको भी।
ये आपके सामने स्क्रीन पर है उर्जित पटेल, आरबीआई के गवर्नर रहे 4 सितंबर 2016 से दिसंबर 11 2018 तक। फिर उन्होंने ज्वाइन किया एक तो ग्रेट ईस्टर्न शिपिंग कंपनी 1 अगस्त को, फिर उन्होंने बोर्ड ज्वाइन किया ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ को 31 मार्च 2021, और अब वो अभी फ़िलहाल ज्वाइन किस में करके बैठे हैं, John Cockerill, Cockerill India limited 1 अप्रैल 2021 से। इनको जो मेल किए गए थे उनके बारे में इनका कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। ऐसे में ही यहाँ पर आप देखो यूके सिन्हा, सेबी के चेयरमैन, अब सेबी जो रेगुलेटर है उसके चेयरमैन बाद में कूलिंग ऑफ पीरियड खत्म करके और फिर बाद में ज्वाइन कर रहे हैं दूसरी कंपनियों को। अब देखो कभी हैवेल्स में, कभी वेदांता, कभी एचडीएफसी, कभी आविष्कार वेंचर मैनेजमेंट सर्विसेज, ऐसे ही मैक्स हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट, इनमें वो काम कर रहे हैं लगातार। तो ये अपने आप में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट या फिर आप कह सकते हो कि हाँ पोस्ट रिटायरमेंट जो भी पर्क्स लेना चाहते हैं उसके लिए ये लोग काम करते हैं, तो जो वाकई में दुखद है। आगे चलते हैं, क्योंकि ये चीज़ हमें एथिक्स में सिखाई जाती है, एथिक्स के पेपर में सीखते हैं और इस तरीके के फिर एग्जाम्पल्स आते हैं, तो वो क्या प्रेसिडेंट शो करना चाहते हैं वो देखते हैं। अब सरकार के हाथ में है। अब पॉलिटिक्स जब बिगड़ जाती है ना तब सारा काम गड़बड़ हो जाता है। चाणक्य का एक स्टेटमेंट है, वो आपको ध्यान रखना चाहिए कि जब पॉलिटिक्स में एक वाइज लोग, वाइज मैन जब पार्टिसिपेट नहीं करते ना, बुद्धिमान लोग अब जब पार्टिसिपेट नहीं करते हैं पॉलिटिक्स में, तब फिर निकम्मे लोगों के हाथों में पॉलिटिक्स चली जाती है और फिर वो देश को बर्बाद ही करते हैं। समझ गए? तो आपको पार्टिसिपेशन से दूर नहीं रहना चाहिए, ठीक है। पॉइंट खैर आगे बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने देखो रिजेक्ट कर दी है सेंट्रल गवर्नमेंट की जो रिव्यू प्ली या पिटीशन लगाई गई थी कि जो 5 मई को रूलिंग आई थी कि सोशो इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लासेस की कैटेगराइजेशन को लेकर के एक्सक्लूसिव राइट दे दिए गए थे किसको, कि सेंटर ही, सेंट्रल गवर्नमेंट ही सोशो इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लासेस की लिस्ट को फाइनलाइज कर सकती है। तो इस चीज़ पर रिव्यू पिटीशन डाली थी, पर मना कर दिया सुप्री-, सुप्रीम कोर्ट ने कि आपका जो बेस है ना ये रिव्यू पिटीशन डालने का, ये प्ली जो आप डाल रहे हो, बोले ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, बेस थोड़ा करेक्ट लेकर के आओ। अब देखो केवल और केवल एक ऑप्शन बच जाता है। जब एक बार सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आ गया, आपने रिव्यू पिटीशन डाली, अब रिव्यू पिटीशन रिजेक्ट, रिजेक्ट हो गई, अब केवल एक ऑप्शन बच जाता है, that is curative writ petition. अब इसके बेसिस पे दोबारा से जाया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने अब अगर फिर से इसको रिजेक्ट कर दिया है तब फिर ऑप्शन ख़त्म हो जाते हैं आपके अपील करने के India में, समझ गए। तो ये है, तो 5 जजेस की बेंच, उन्होंने ये कह दिया था। देखो 5 मई का जो रूलिंग आया था वो हम पहले बात कर चुके हैं कि महाराष्ट्र का जो केस था उसी केस के साथ में ये डिसीजन दिया गया था। इसमें क्या था देखते हैं, ठीक है। तो ये बेंच ने देखो यूनैनिमसली बिना कोई ऑब्जेक्शन के, 5 जजेस की बेंच थी, तो उन्होंने महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा जो प्रोविज़न किया गया था मराठा कम्युनिटी के लिए कि हाँ उनको सरकारी जॉब्स देना और सरकारी एडमिशन, सरकारी कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूशंस में एडमिशन में रिजर्वेशन देने की बात की गई थी, तो उसको देखो एकदम स्ट्रक डाउन कर दिया गया था, ख़त्म कर दिया था। फिर उसके बाद में इसी जजमेंट के टाइम पे पांच जजेस की बेंच में एक वर्डिक्ट और आता है, एक स्टेटमेंट और रिलीज किया जाता है जो कि दो तीन के स्प्लिट में आता है। मतलब दो जने तो अगेंस्ट में गए, तीन जने फेवर में गए। और क्या कहा गया कि जब से one hundred and second constitutional amendment act आया है तब से स्टेट्स को कोई पावर नहीं है कि सोशो इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस को रिजर्वेशन वो ग्रांट कर सके। इसका मतलब हो गया कि केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में एक्सक्लूसिव राइट है, ये बात कही इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने। कॉन्स्टिट्यूशन के hundred and second constitutional amendment act की बात करें जो कि 2018 में आया था, इसमें देखो नेशनल बैकवर्ड क्लासेस कमीशन को एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया था, दूसरा जो भी अमेंडमेंट करना है, जो भी बैकवर्ड क्लासेस हैं, नोटिफाइड बैकवर्ड क्लासेस हैं, उनकी कैटेगरी में लिस्टिंग में जो चेंजेस हैं वो केवल और केवल प्रेसिडेंट कर सकते हैं, ये प्रोविज़न किए गए थे। ठीक है, तो इस चीज़ को लेकर के सेंटर और स्टेट के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, उसको अवॉइड करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिव्यू पिटिशन डाली कि भाई एक्सक्लूसिव हमारे हाथ में नहीं है। अब अगर किसी स्टेट में किसी कम्युनिटी को रिजर्वेशन कोई स्टेट गवर्नमेंट देना चाहती है तो और वहाँ पर ज़रूरत है उस कम्युनिटी की, तो बोलो स्टेट गवर्नमेंट की आ, वो अथॉरिटी होनी चाहिए, उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे डिसाइड करेगी। पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा अभी कि भाई रिव्यू तो आपने डाल दिया, that's okay, पर आपका जो बेस है ना वो स्ट्रॉन्ग नहीं है, रिव्यू के लिए हमें कंपेल नहीं करता कि हम रिव्यू करें, कोई स्ट्रॉन्ग एविडेंस लेकर के आओ जिसके बेसिस पे हम इस पूरे स्टेटमेंट को देखें। क्योंकि होता क्या है देखो, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच स्टैब्लिश करना, फिर पूरे मुद्दे को डिटेल में समझना, फिर इंदिरा साहनी केस में क्या पचास परसेंट का कैपिंग का कॉन्सेप्ट दिया था वो, ये सारे चीज़ें अपने आप में कॉम्प्लेक्स चीज़ें होती हैं, तो उनको समझने में बड़ी मुश्किल आती है। अब यहाँ पर अगर पांच जजेस की बेंच ने ये बात बोली है और इसको रिव्यू करना है ना, तो अब जहाँ तक है और जो भी स्टेटमेंट दे दिए गए उस वर्डिक्ट में, उन स्टेटमेंट्स को ओवरटर्न करना, चेंज करना है, तो अब कम से कम सात जजेस की बेंच की ज़रूरत पड़ेगी। तो ऐसे में मुश्किल हो जाता है सुप्रीम कोर्ट के लिए भी। तो ये चीज़ें अभी चल रही है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसको देखो सौ साल हो गए हैं। तो यहाँ पर आप ड्रेस देखो शी जिनपिंग की, एग्जैक्टली वैसी ड्रेस पहनी है जो कि माओ माओ त्से तुंग या माओ जेडांग जो चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी को स्टैब्लिश करने वाले लीडर थे, उन्होंने ये ड्रेस का प्रचलन रखा था। बाकी नॉर्मली आपने देखा होगा कि शी जिनपिंग ब्लैक सूट में आते हैं, आज ये ग्रे सूट में है। तो बात क्या है कि अभी सौ साल हो गए, तो ये बोला है साफ साफ कि अगर चाइना को कोई भी परेशान करेगा, चाइना के उंगली करेगा इन शॉर्ट, ठीक है, कोई भी बुली बुली बनाएगा चाइना को तो, और कोशिश भी करेगा, तो ऐसे में बोले कि वहाँ पर आपको they will face broken heads and bloodshed. इतना बुरा, मतलब एक तरीके से बिल्कुल एक्सट्रीम लेवल की बातें कर दी इन्होंने, स्टेटमेंट दी है। तो बेसिकली इनका जो अटेंशन है वो है वेस्टर्न कंट्रीज़ में कि हाँ लगातार चाइना के ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं, यूएसए और जो वेस्टर्न कंट्रीज है क्रिटिसाइज़ करते हैं। एक तो ट्रेड ट्रेड का जो कॉन्सेप्ट है चाइना का कि बोले कि यूनिलेटरल कदम उठाता है चाइना, काउंटरवेलिंग काम करता है, इस तरीके से होता है कि दूसरे मार्केट्स में अपने प्रोडक्ट को बिल्कुल फ्लड कर देता है, बर्बाद करने काम करता है। टेक्नोलॉजिकल पॉलिसीज़ की बात करें तो वो भी वायलेट करने वाली है। मिलिट्री एक्सपेंशन देखो या ह्यूमन राइट्स के रिकॉर्ड्स की बात करें तो इनको लेकर के चाइना पे लगातार सवाल उठाए जाते हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ को लेकर के। तो इसको, इस चीज़ को लेकर के उन्होंने रिटेलिएट किया है कि अगर चाइना की तरफ कोई भी मुंह उठा करके या आंख उठा करके देखेगा तो जवाब ढंग से दिया जाएगा। साथ में ये भी कहा कि वन पार्टी रूल जो है कम्युनिस्ट पार्टी का, उसके चलते चाइना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लग गया। आज वर्ल्ड में second world economy, largest economy बन गई है वर्ल्ड में। ग्लोबल प्रोमिनेंस देखो कितनी इंपॉर्टेंट, सिग्निफिकेंस देखो चाइना की, वो राइज हो गई। ये सारी चीज़ें बताई जा रही है। और इससे रिलेटेड देखो सुबह सुबह हमने एडिटोरियल डिस्कस किया था, वो देखना आप, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो वो था जिसमें पूरी हिस्ट्री बता दी थी कि कैसे स्टालिन के कॉन्सेप्ट्स को ज़्यादा फॉलो किया है चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी ने, बजाय कि मार्क्स के कॉन्सेप्ट्स को। मार्क्स को फॉलो नहीं किया है स्टालिन, जहां पर सारी पावर्स अपने हाथ में रखनी और जो भी डिसेंट करे, जो भी अगेंस्ट में जाए, उन सबको वहीं पे क्रश कर देना, ये सारा कॉन्सेप्ट, वो सारी चीज़ें हमने देखी थी। बीच में केवल एक, एक ऑप्शन आता है डेंग जियाओपिंग, चाइना के जो प्रेसिडेंट बनते हैं, वो फिर भी थोड़े से रिफॉर्मिस्ट होते हैं ना, उसका रिजल्ट ये है कि चाइना आज बहुत बड़ा कंट्री बन के उभरा है। पर माओ त्से तुंग या माओ जेडांग, जिनका एक, दोनों एक ही है, ठीक है, तो इनकी लीडरशिप में जो कुछ भी चाइना कर रहा था वो अगर फिर से शी जिनपिंग की लीडरशिप में करेगा तो चाइना पीछे जा सकता है। और कहीं ना कहीं ये देख ही सकते हो आप कि चारों तरफ से ऑब्जेक्शन भी हो रहा है, इन सारे कदम उठा रहा है चाइना, चाहे ईस्टर्न लद्दाख में उठाए, चाहे साउथ चाइना सी में दिखाए। तो ये देखो सौ साल हुए हैं, सेलिब्रेशन है, और ये सेलिब्रेशन में देखो कहाँ पे तियानमेन गेट, उसकी बालकनी से, जहाँ से नॉर्मली माओ माओ जेडांग जो है वो एड्रेस किया करते थे पब्लिक को। आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ है, यूरोपियन यूनियन ने देखो अप्रूवल दे दिया है नो ऐसे कंट्रीज है जिन्होंने कोविशील्ड को एक्सेप्ट किया है, जो कि सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा है। तो वो नो कंट्रीज कौन कौन से हैं जो नाम देखो, Austria, Germany, Slovenia, Greece, Iceland, Ireland, Spain, ये कुछ ऐसे हैं जिन्होंने कंफर्म कर दिया कि हाँ कोविशील्ड को हमारे यहाँ पर नेशनल लिस्ट में अब अप्रूव कर दिया गया है। और स्विट्ज़रलैंड है तो उन्होंने भी देखो, उसने भी अलाउ कर रखा है, तो एस्टोनिया ने भी कंफर्म कर दिया है कि हाँ जी हम कोविशील्ड को रिकॉग्नाइज करते हैं। तो पॉइंट क्या है इसमें कि इंडिया में जिन लोगों ने कोविशील्ड ले ली, जैसे कोई भी स्टूडेंट है जो यहाँ पे इंडिया में रहता है, इंडियन ओरिजिन का है और जाकर के पढ़ाई कर रहा है वो यूरोपियन यूनियन के किसी कंट्री में, अब इन्हीं कंट्रीज़ में से किसी में, तो अगर उसने कोविशील्ड के दो शॉट्स ले लिए तो अब वो जाकर के यहाँ पे अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर पाएगा। नहीं तो क्या था कि भाई कोई भी ट्रैवल करके आ रहा है तो उसको क्वारंटीन में रखा जाएगा चौदह दिन के, फिर उसके बाद में वो घूम फिर पाएगा वहाँ पर।
तो ये क्वारंटीन वाला जो इशू था इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लूज़ हो रहा था, बहुत वेस्टेज हो रहा था टाइम का। तो ऐसे में अब ये अप्रूवल देना अपने आप में India, India के जो स्टूडेंट्स हैं जो बाहर जाके पढ़ रहे हैं यूरोपियन यूनियन के इन कंट्रीज़ में, उनके लिए रिलीफ है, या फिर जो भी बिजनेसमैन है जो आते जाते रहते हैं उनके लिए भी एक हेल्प हो जाएगी। तो कोविशील्ड को अप्रूवल देना ये बड़ी चीज़ है। वैक्सीन पासपोर्ट, वैक्सीनेशन पासपोर्ट, ये एक तरीके से ऑनलाइन अप्रूवल देना होता है कि हाँ जी आपने यहाँ से एप्लीकेशन डाली अपनी यूनिवर्सिटी में या जहाँ पर भी जिस भी कॉलेज में आप पढ़ रहे हो, तो वहाँ से फिर आपको कोविड सर्टिफिकेट अप्रूवल हो जाएगा कि हाँ जी यूरोपियन यूनियन की तरफ से आपको अप्रूवल दिया जाता है कि आप आ सकते हो यहाँ पर इन कंट्रीज़ में। तो ऐसे नो कंट्रीज़ ने ये अप्रूवल दिया है, ये नो कंट्रीज़ आप देख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि आर्मी चीफ ने ये कहा है कि ड्रोन्स जो हैं वो आजकल DIY हो गए हैं। इसका मतलब हो गया do it yourself, कि आपके पास में इतनी एक्सेसिबिलिटी है, चाहे स्टेट हो या नॉन स्टेट एक्टर्स हो, जैसे टेररिस्ट एक्टिविटीज़ करने वाले लोग हो गए या कोई भी सोसाइटी में ऐसे तत्व जो कि इंस्टेबिलिटी लाना चाह रहे हैं सोशल थ्रेड में, तो वो लोग क्या करेंगे कि अब ड्रोन्स को आसानी से एक्सेस कर पा रहे हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी खुद डेवलप कर सकते हो, घर पे ड्रोन्स बना रहे हैं लोग। तो बोले ड्रोन्स तो अब एक नॉर्मल चीज़ हो गई है, ईजिली एक्सेसिबल है, चाहे स्टेट एक्टर हो चाहे नॉन स्टेट एक्टर हो। स्टेट का मतलब हो गया जिसको सरकार अप्रूवल दे, नॉन स्टेट एक्टर जो कि सरकारों को गिराना चाहते हैं, जैसे कि टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। तो बोले ये बड़ी आसान चीज़ हो गई है, क्योंकि ये चीज़ आप देख सकते हो, इसके बारे में डिटेल हम नेक्स्ट Explained page पे देख लेंगे। बाकी और एलएसी पे क्या स्टेटस है थोड़ा वो जान लेते हैं। तो हमारे जो मिलिट्री चीफ हैं नरवणे जी, उन्होंने ये कहा है कि एलएसी पे सिचुएशन कुछ ऐसी है ईस्टर्न लद्दाख में, जहाँ पे India और चाइना की मिलिट्री आमने सामने खड़ी है, जो कि मई 2020 से लगातार है। तो ऐसे में केवल केवल डी एस्केलेशन का जो प्रोविज़न था वो देखो फरवरी में हुआ था पेंगोंग शो के आसपास में, जो फिंगर फोर तक वहाँ तक मतलब बैक कर दिया गया था, चाइना की ट्रूप्स विड्रॉ कर गई थी। पर अभी तक भी कुछ ऐसे जगह हैं जहाँ पर चाइना लगातार अपनी पकड़ बनाए हुए हैं इंडियन साइड में। एक तो गोगरा पोस्ट, इसके अलावा हॉट स्प्रिंग, इसके अलावा कुछ ऐसे रीजन्स भी हैं जहां पर इंडियन ट्रूप्स को जाने ही नहीं दे रहे हैं चाइनीज़ ट्रूप्स, और उनमें से इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, पांच ट्रेडिशनल पॉइंट्स हैं जहां पर इंडियन ट्रूप्स पहले जाते थे, अब नहीं जाने दिया जा रहा है। वो कहाँ पर लोकेटेड है? देपसांग प्लेन्स में। इनके इनसे रिलेटेड देखो मैप जो है देपसांग प्लेट्यू और ये सारा, ये मैं जम्मू कश्मीर का मैप समझा चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहा हूँ मैं, ठीक है। लद्दाख वाला और जम्मू कश्मीर का, इसको आप ज़रूर देख लेना, ठीक है, जिससे थोड़ा आइडिया लग जाएगा। और दौलत बेग ओल्डी वाले रीजन में ये कुछ सेंसिटिव एरियाज हैं जहाँ पर अभी भी कॉन्फ्रंटेशन कंटिन्यू है, ठीक है। आगे चलते हैं।
Explain page पे वही ड्रोन वाला कंटिन्यू कर रहे हैं, facing up to drone challenge. इस आर्टिकल में देखो मुद्दा तो आपको पता ही है कि इंडियन एयरफोर्स के बेस के ऊपर जम्मू में अटैक कर दिया गया और हमारे जो आर्मी चीफ हैं एम एम नरवणे जी, उन्होंने भी ये कहा है कि अब तो ड्रोन डी आई वाई हो गए हैं, do it your self, इतना आसानी से स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स आसानी से एक्सेस कर सकते हैं ड्रोन्स को। अब सवाल ये आ जाता है कि मिलिट्री और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ड्रोन्स कब से यूज़ कर रहे हैं। देखो पिछले एक दशक की अगर बात करें तो ड्रोन्स या फिर जिनको हम बोलते हैं अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स UAVs, ये लगातार यूज़ किए जा रहे हैं, चाहे वो मिलिट्री के द्वारा यूज़ करें, चाहे पुलिस के द्वारा लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, या फिर आप सिविल सर्विसेज में जैसे कुरियर सर्विस डिलीवरी हो या कोई सर्विलियंस का काम करना हो, मॉनिटरिंग करनी हो, या फिर कहीं पे अटैक करना हो मिलिट्री को, इन सारे सेगमेंट्स में ड्रोन्स का आजकल यूज़ होने लग गया है। अब यहाँ पे सर्विलियंस की बात करो, लॉ एंड ऑर्डर की बात करो, तो दिल्ली में जो शाहीन बाग राइट्स हुए थे ना नॉर्थ ईस्टर्न दिल्ली में, वहाँ पर मॉनिटरिंग की गई थी इन ड्रोन्स का यूज़ करके। इससे पहले सबसे पहले अगर देखें तो 1990 में यूएसए ने देखो गल्फ वॉर जो हुआ था, सद्दाम हुसैन वाला जो था ना, कि जब इराक ने अटैक कर दिया था कुवैत पे, वही एयरलिफ्ट मूवी, ठीक है, अक्षय कुमार वाली, तो उसमें वही चीज़ है। तो उस टाइम पे बोले पहली बार आप देख सकते हो मिलिट्री ने मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ किया गया था ड्रोन्स को। इसके अलावा यूएवी की रेंज कितनी हो सकती है, यूएवी वजन उठा सकता है कम से कम 250 ग्राम से लेकर के 150 किलोग्राम तक का वजन उठा सकता है, और रेंज आप मानो 2 किलोमीटर से वो अनलिमिटेड रेंज तक जा सकते हैं। और हाइट कितनी हो सकती है, 2000 फीट से लेकर के तीन मतलब 30,000 फीट हाइट तक भी वो आराम से उड़ सकते हैं। अब उनका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा हो सकता है कि या तो क्वेड या फिर हेक्साकॉप्टर हो सकते हैं, मतलब या तो 4 पंखे वाले या फिर 6 पंखे वाले हो सकते हैं, जिनका यूज़ सिविलियन या फिर कॉमर्शियल पर्पसेस के लिए किया जाता है। सिमिलरली हेरोन ड्रोन्स का भी यूज़ किया जाता है मिलिट्री सर्वेलियंस के लिए। आपने उरी मूवी देखी होगी तो उसमें टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जहाँ ऑपरेट करते हैं वहाँ पे वो एक बर्ड, बर्ड के शेप में ड्रोन को वहाँ पे उड़ाते हैं, वो देखता रहता है बाहर से, ठीक है, तो वो हेरोन ड्रोन्स है, तो इनका भी यूज़ किया जाता है मिलिट्री सर्वेलियंस के लिए कि हाँ पता ना पड़े कि कोई दूर से देखे तो यूँ लगे कि हाँ कोई बर्ड है वो, जबकि है वो क्या, ड्रोन। तो ऐसे में इनको ऑपरेट करने के भी अलग अलग तरीके हैं, रिमोट कंट्रोलिंग भी हो सकती है, तो जीपीएस से भी इनको कंट्रोल किया जा सकता है, तो रेडियो फ्रिक्वेंसी से भी हो सकती है, तो ऑटो पायलट मोड पे भी ये काम कर सकते हैं। इसके आगे अगर association of the US army के अकॉर्डिंग देखें तो फर्स्ट अटेम्प्ट ड्रोन अटैक का किया गया था टेरर ग्रुप्स के द्वारा 1994 में, ठीक है, वो भी कहाँ पे, जापान में। पर वो बात ठीक है कि वहाँ पर कोशिश तो ये की गई थी एक जहरीली गैस सेरिन, इसको स्प्रे करना और लोगों को मारना, ठीक है। पर वो हेलीकॉप्टर जो था, वो ड्रोन था, वो क्रैश कर गया तो बच गए थे लोग। ये सेरिन गैस है ना, ये आपको इंडिकेट अब क्या करती है, अब आप देखोगे कि कौन-कौन से केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं केमिकल वेपन के तौर पे। आप इनके एग्जाम्पल और अच्छे से डिटेल में सारी देखोगे, ठीक है। तो सेरिन गैस का यूज़ किया गया था तो बचा बच गए थे। 2013 में अलकायदा ने पाकिस्तान में भी अटैक किया था। ऐसे ही अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इस्लामिक स्टेट जो कि सीरिया और इराक में ऑपरेट कर रही थी, उन्होंने भी ड्रोन्स यूज़ किए थे। तालिबान जो कि अफगानिस्तान में वहाँ की सिविल सरकार के अगेंस्ट में, डेमोक्रेटिक सरकार के अगेंस्ट में खड़ा है, उसने भी सर्विलियंस के लिए यूज़ किया था। हेजबुल्लाह जो कि लेबनान में ऑपरेट करता है, हौती रिबेलियंस जो कि यमन में ऑपरेट करते हैं, ये भी ड्रोन्स का यूज़ करते हैं। और हौती वाला तो आपको पता ही है ना, अभी सऊदी अरब के अंदर वो अटैक किया था अरामको के एस्टैब्लिशमेंट पे, जो ऑयल अराम अरामको कंपनी के जो ऑयल एस्टैब्लिशमेंट है वहाँ पर अटैक करवा दिए थे। तो ड्रोन्स का यूज़ करना बड़ा नॉर्मल चीज़ है। जनवरी 2018 में एक तेरह ड्रोन्स का स्वार्म, स्वार्म का मतलब एक साथ झुंड निकलता है, जिसमें दो रशियन मिलिट्री बेसिस के ऊपर अटैक किया जाता है जो कि सीरिया में लोकेटेड है। अगस्त 2018 में वेनेजुएला के प्रेसिडेंट जिनका नाम है निकोलस मदुरो, इनके असैसिनेशन के लिए ड्रोन भेजा गया था जब एक मिलिट्री का कोई वो प्रोग्राम था वो अटेंड कर रहे थे। तो ऐसे में लगभग 14 प्लान्ड अटेम्प्ट हो चुके हैं उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर 2018 तक, जिसमें बड़ा डैमेज करने की कोशिश की गई है। और इंडिया में हमने अभी लेटेस्ट देख लिया। और अभी कुछ दिनों पहले आपको पता होगा कि अर्मेनिया और अजरबैजान, ठीक है, वेस्ट एशियन कंट्री है, ठीक है, यूरेशियन कंट्रीज हैं, वेस्ट एशियन तो क्या बोलूँ मैं, यूरेशियन मतलब यूरोप और एशिया की बॉर्डर पे लोकेटेड। तो इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में भी कॉन्फ्लिक्ट आता है। तो इदलिब, आपने मूवी देखी होगी टाइगर जिंदा है समथिंग, उस मूवी में इदलिब की शूटिंग है, जहाँ तक मुझे ध्यान है ये इराक में ही लोकेटेड है, तो वहाँ पर भी यूज़ किया जा रहा है। एल्गोरिदम्स इतनी स्ट्रॉन्ग बनने लगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ होने लग गया है, तो बोला बड़ा आसान होने लग गया है टेक्नोलॉजी के बेसिस पे। अब बात आ जाती है इंडिया के एक्सपीरियंसेस की, तो इंडिया भी इससे कोई अछूत नहीं है, बहुत हुआ है। वेपन का ड्रॉपिंग करना, अम्यूनेशन, ड्रग्स, इनका ट्रांसपोर्टेशन ये करना, ये सारे काम बीएसएफ ने तो बहुत बार डिटेक्ट किया है। मई चौदह को ही डिटेक्ट किया था, एक पाकिस्तान की तरफ से ड्रोन आता है और वेपन ड्रॉप किए जाते हैं जम्मू में, A K forty seven assault rifle से उनको फिर टारगेट किया जाता है, ख़त्म किया जाता है। तो अभी तक देखो टेक्नोलॉजी कितने किस लेवल की अवेलेबल है कि आंखों से देखा जाता है और उनको उड़ाया जाता है। पर अगर मान लो कोई ड्रोन इतना छोटा है कि उसको आप रिकॉग्नाइज ही ना कर सको, देख ही ना सको, तो बोला बड़ी मुश्किल हो जाती है हमें उसको शूट करने में। टैकल कैसे करो? अभी तक तो देखो कन्वेंशनल रडार्स जो बने बने हुए हैं, जिनसे कि दूसरे कोई मेटलिक डिटेक्शन और ये सारा किया जाता है, बोलो उनसे इनके बारे में पता ही नहीं पड़ता, क्योंकि कन्फ्यूजन रहता है कि वो कोई पक्षी है या ड्रोन है, आइडिया ही नहीं लगता। तो ऐसे में डिटेक्ट हो जाता तो ठीक है, और ना होता है तो फिर बर्ड को अगर हम मार देंगे तो वो ज़्यादा परेशानी का कारण बन जाएगा। कितने पक्षियों को मारोगे आप?
ठीक है, तो India के पास में अभी तक तो क्या है, आई साइट, दूरबीन लेते हैं, बाइनोकुलर लेते हैं और बस देखते हैं और उड़ा देते हैं उनको। ठीक है, अब छोटा अगर टारगेट आ जाए तो फिर बोला मुश्किलें आ जाती हैं। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में लगातार कोशिशें की जा रही हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चार्जेस या फिर लेज़र लाइट्स का यूज़ किया जाए, जिससे कि जो भी ड्रोन्स अगर हमारी टेरिटरी में एंटर हो तो उनको वहीं पे मार गिराया जाए। ठीक है, टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है आज के टाइम पे और लगातार अब करेगी। तो ऐसे में हमें चाहे रेडियो फ्रिक्वेंसी बेस्ड हो, चाहे आप लेज़र बेस्ड हो, कैसे भी करो, ऐसा होना चाहिए कि जिससे कि उनको ख़त्म किया जा सके। देखो जैमर के तौर पे भी काम किया जा सकता है। जैमर का मतलब हो गया कि मान लो रिमोटली कंट्रोल हो रहा है वो ड्रोन, तो ऐसे में जैसे ही वो किसी पर्टिकुलर रेंज में एंटर हो गया ड्रोन और वहाँ पर बाहर इसका रिमोट है, तो जैमर क्या करेगा, इन दोनों के बीच की कनेक्टिविटी खत्म कर देगा, तो ये वैसे ख़त्म हो गया। दूसरी चीज़ क्या हो जाती है कि आप उसके ऊपर लेज़र बीम डाल करके और उस ड्रोन के सर्किट को ही बर्न कर दो, तो ये भी हाई बीम टेक्नोलॉजी बेसिस पे काम हो सकता है। ये कुछ पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो डिटेक्शन और फिर उनको मार गिराना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें आ जाती हैं। अब बात आ जाती है कि इस तरीके के स्मॉल ड्रोन्स को टैकल करने में क्या चैलेंजेस हैं, दूसरे और क्या चैलेंजेस हैं। देखो बहुत ही डिफरेंट स्पेक्ट्रम पे ऑपरेट होते हैं स्मॉल ड्रोन्स। ठीक है, अब वो डिलीवरी के लिए भी काम होते हैं, जैसे हमने देखा सिविलियन एक्टिविटीज़ में भी काम होते हैं, तो दूसरी तरफ उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। देखो दो मैकेनिज्म होते हैं इसमें, एक तो होता है आप कंट्रोलिंग मैकेनिज्म, एक होता है डिलीवरी मैकेनिज्म। दोनों में से किसी को भी आप ख़त्म कर दो। डिलीवरी मैकेनिज्म का मतलब हो गया कि जो ड्रोन खुद है उसको ही डिस्ट्रॉय कर दिया, और कंट्रोल मैकेनिज्म का मतलब आपने जैमर लगा दिया और जहां से कंट्रोलिंग इसकी हो रही है ड्रोन की, वहां से उसका लिंक खत्म कर दिया। तो दोनों में से बोले एक तरीके पे काम किया जा सकता है, पर वही है, क्या इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी हमारे पास में अवेलेबल है? देखो डीआरडीओ कोशिश कर रहा है लगातार अपनी तरफ से इस चीज़ को तैयार करने के लिए, पर अभी तक भी एक कहते हैं ना कि हाँ फुल प्रूफ अब हमारे पास में कोई पॉइंट नहीं बन रहा है जिसका यूज़ किया जा सके कि हाँ जी एकदम फुल प्रूफ हमारे पास टेक्नोलॉजी और एडवांसमेंट तैयार है जिससे कि हम इस तरीके के ड्रोन्स को ख़त्म कर सकें। ठीक है, डीआरडीओ काउंटर ड्रोन सिस्टम पे काम कर रहा है, जो कि अभी तक तो वीवीआईपी प्रोटेक्शन देने की कोशिश कर रहा है, दी गई है। जैसे कि रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन हुआ था 2020-21 में, तब प्राइम मिनिस्टर और इंडिपेंडेंस पे जो स्पीच देते हैं प्राइम मिनिस्टर उस टाइम पे भी, और यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जो विजिट हुई थी मोटेरा स्टेडियम अहमदाबाद में, तब भी उस टाइम पे डीआरडीओ के ये काउंटर ड्रोन सिस्टम जो है इसको यूज़ किया गया था। बट वही चीज़ है कि अभी तक एक तो सबसे मेन चीज़ क्या है कि इस टेक्नोलॉजी का एडवांसमेंट अभी भी रुका हुआ है, जितना एडवांसमेंट होना चाहिए उतना नहीं हो रहा। दूसरी चीज़ क्या हो जाती है कि एक फुल प्रूफ कॉन्फिडेंस जब तक नहीं आएगा तब तक काम नहीं हो पाएगा। ठीक है, 360 डिग्री का जो चारों तरफ से आप इनको स्कैन कर सको वो एक कॉन्सेप्ट भी होना चाहिए टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट में।
अभी तक अगर मिलिट्री में या एयरफोर्स या हमारे जो डिफेंस पर डिफेंस सेक्टर है उसमें ड्रोन्स की अगर कंडक्शन की बात करें तो देखो सी गार्जियन प्रीडेटर, ये ड्रोन है जो हमने यूएसए से दो ड्रोन्स लिए हुए हैं जो कि यूएसए से लीज पर आए हुए हैं। उनको देखो अभी तक हमने नेवी को दिया है और हमारी इंडियन डिफेंस सेगमेंट जो है उनके द्वारा डिमांड की जा रही है कि ऐसे हमें 30 ड्रोन्स की ज़रूरत है, तब जा कर के हम हमारा पूरा प्रॉपर काम कर पाएंगे। अभी दिए कितने हैं? सिर्फ दो। तो एक्सपेंशन की बहुत ज़्यादा स्कोप है, कैपेबिलिटीज़ को हमें इंक्रीज़ करना है, चाहे वो डिफेंसिव हो चाहे ऑफेंसिव हो। डिफेंसिव का मतलब कोई अटैक करे तो हम बचा लें, ऑफेंसिव का मतलब ज़रूरत पड़ी तो दूसरे पे अटैक भी कर सकें। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। तो आगे चलते हैं। नेक्स्ट Explained page पे एक आर्टिकल हो रहा है जिसमें हम देखेंगे कि Zycov-D Vaccine जो कि डीएनए बेस्ड है, पहला डीएनए बेस्ड वैक्सीन होगा जिसको अप्रूवल मिलेगा कहाँ पे? India में। वर्ल्ड का पहला होगा डीएनए बेस्ड और मिलेगा कहाँ पे? अप्रूवल India में। तो अहमदाबाद बेस्ड जाइडस कैडिला एक कंपनी है, फार्मास्यूटिकल कंपनी, जो कि अभी एप्लीकेशन लगा रखी है central drugs standard and standard control and control organisation, जिसमें इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन की डिमांड की जा रही है। अब देखने वाली बात है कि अगर इसको अप्रूवल मिलता है तो ये वर्ल्ड का पहला डीएनए बेस्ड वैक्सीन होगा जो कि SARS CoV two that means COVID nineteen को रोकने के लिए काम करेगा। अब देखो डीएनए बेस्ड ये काम कर रहा है तो ये है क्या? देखो Zycov-D जो है वो एक प्लाज्माइड डीएनए वैक्सीन है। इसका मतलब क्या हो गया कि इस वैक्सीन में जेनेटिकली इंजीनियर्ड डीएनए का यूज़ किया जाएगा जो कि खुद से रेप्लिकेट नहीं करेगा, नॉन रेप्लिकेटिंग वर्जन। इसका मतलब हो गया कि डीएनए खुद से खुद की कॉपी ना बनाए, नहीं तो क्या हो जाएगा, अनकंट्रोल्ड मैनर में इन्फेक्शन कर देगा और इन्फेक्शन कर देगा तो आदमी की मौत भी हो सकती है। हमें तो क्या करना है, केवल और केवल एंटीबॉडीज क्रिएट करनी है बॉडी में, इम्यूनिटी सिस्टम को ट्रिगर देना है। ओके, तो जेनेटिकली इंजीनियर्ड ये नॉन रेप्लिकेटिंग वर्जन होगा जो कि डीएनए मॉलिक्यूल्स का बेस होगा इसमें, और उसी को बोला जाता है प्लाज्माइड। डीएनए मॉलिक्यूल्स जो कि नॉन रेप्लिकेटिंग हो गए और जेनेटिकली इंजीनियर्ड किया हुआ, और उसी को प्लाज्माइड बोल दिया जाता है। तो इसका काम क्या हो गया कि ये कोडिंग कर दी जाएगी जेनेटिकली इंजीनियर्ड। आप बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड एक चैप्टर पढ़ोगे एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी की, उसमें पूरा डिटेल में बताया हुआ है कैसे इनको जीन एडिटिंग होती है, जेनेटिक इंजीनियरिंग के बारे में, बायोटेक्नोलॉजी का पूरा अच्छे से समझाया हुआ है। वो चैप्टर आप ज़रूर पढ़ना, ठीक है। तो ऐसे में आप देखो सार्स कोव टू, और वैसे भी उस बुक का तो देखो लास्ट के चार चैप्टर तो एनवायरनमेंट इकोलॉजी के लिए इंपॉर्टेंट है, और ये अगर पूरी बुक आप पढ़ लेते हो तो फिर कहना ही क्या, ठीक है। ये मेरे स्टेटमेंट नहीं है, ये जो रोमन सैनी सर हैं, उनके स्टेटमेंट बोल रहा हूँ मैं आपको, तो ये पढ़ ही लेना आप इसको। कोई ये जो बायोलॉजी की बुक आती है ट्वेल्थ की, एक ही बुक पढ़नी है बायोलॉजी, इलेवेंथ वाली तो देखो प्लांट्स पे बेस्ड है, वो तो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी ट्वेल्थ वाली तो पूरी बुक इंपॉर्टेंट है, मोटी है बुक, पर पढ़ लेना, बड़ी चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। क्योंकि अभी क्या है, आप चाहे बैकग्राउंड साइंस से हो चाहे आर्ट्स से हो, अभी आपके बिल्कुल अंतरतंत्र खुले हुए हैं, आप जब भी कुछ पढ़ोगे तो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा, तो चाहे वो बायोलॉजी हो चाहे कुछ भी हो, सब समझ में आएगा, पढ़ो आप तो, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं, देखो इसमें होगा क्या कि मेन टारगेट क्या है, कोरोना का मेन हथियार क्या है, कोरोना के जो स्पाइक्स होते हैं ना बाहर की तरफ स्पाइक प्रोटीन, वो क्या करता है, सेल की वॉल से कनेक्ट कर देता है और उसके बाद में वो इन्फेक्ट कर देता है सेल को। तो ऐसे ही इसी में काम किया जाएगा कि प्रोटीन स्पाइक क्रिएट की जाएंगी और इम्यून सिस्टम को ट्रिगर करने के लिए इस स्पाइक का स्पाइक वाले प्रोटीन से इन्फेक्शन किया जाएगा इंडिविजुअल को। वैक्सीन है क्या, बेसिकली इन्फेक्शन ही तो कर रहे हैं हम किसी को। फिर होता क्या है कि हमारे शरीर में फिर एंटीबॉडी जो रिस्पॉन्स बनता है उसके बेसिस पे एंटीबॉडीज़ बन जाती है। फिर उससे क्या होगा कि नेक्स्ट अगर कोरोना से एनकाउंटर होता है उस इंडिविजुअल का जिसने वैक्सीनेशन ले लिया, तो उसको परेशान ज़्यादा नहीं करेगा कोविड नाइन्टीन। तो कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन की बात करें तो अभी तक तो हम देखते हैं कोवैक्सीन या कोविशील्ड की बात करें तो दो डोसेज चल रही हैं। सिमिलरली कुछ ऐसे भी हैं, जॉनसन एंड जॉनसन का वैक्सीन को सिंगल शॉट पे काम कर रहा है। ये जो जेड Zycov-D जो होगा वो देखो इसमें तीन डोजेस देनी पड़ेगी, एक तो ये, और तीन डोजेस में अट्ठाईस दिन का एक गैप रहेगा, अट्ठाईस अट्ठाईस दिन के दिन में ये तीन डोसेस लगेंगी। ये यूनिक वैक्सीन है अपने आप में, ठीक है, जो कि तीन बार लगाएगा। और लगाने का तरीका क्या है, यहाँ पर निडल पेनिट्रेशन नहीं होगा, यहाँ पर ऐसे डिवाइस यूज़ किए जाएंगे जहाँ पर स्प्रिंग पावर डिलीवरी सिस्टम होगा कि उसमें आपकी स्किन के पास ला करके और स्प्रिंग से एक तरीके से बौछार की जाएगी वैक्सीन की, और वो जो फ्लूइड है वो आपकी स्किन को पेनिट्रेट करता हुआ अंदर एंटर होगा इस तरीके से। यहाँ पर निडल ना यूज़ होकर के केवल प्रेशर पे काम करेगा सारा ये, ठीक है। तो Zycov-D की बात करें तो इसको डेवलप किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और Indian Council of Medical Research की हेल्प के द्वारा जाइडस कैडिला में, ठीक है। तो यही था मेन यहाँ पे कंटेंट इसमें, और बाकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम आ गए वर्ल्ड पेज पे। यहाँ पे बताया जा रहा है कि मास इवैक्यूएशन किया जा रहा है फिलीपींस में लोगों का, क्योंकि वहाँ पर वॉल्केनिक एरप्शन हुआ है और उस वॉल्केनो का नाम है ताल वॉल्केनो। ये वर्ल्ड के स्मॉलेस्ट वॉल्केनोज में से एक है जो कि एक्टिव हैं, और ये मनीला जो कि फिलीपींस की कैपिटल है उससे 70 किलोमीटर की डिस्टेंस पे लोकेटेड है। अब एक तो सवाल आपके लिए ये है कि फिलीपींस में अगर वॉल्केनिक एरप्शन हो रहा है तो कौन-कौन सी प्लेट्स का कॉलिजन हो रहा है वहाँ पर, आप बताओ मुझे। कौन-कौन सी जो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बेसिस में हम प्लेट्स के बारे में पढ़ते हैं, कौन-कौन सी प्लेट्स का वहाँ पर कॉलिजन है ये आप बताओगे। ये देखो वर्ल्ड के स्मॉलेस्ट एक्टिव स्मॉलेस्ट एक्टिव वॉल्केनोज में से एक है। 1911 में भी इसमें इरप्शन हुआ जब 1300 लोगों की डेथ हुई थी। ये चीज़ें बताई जा रही है, पहली बार नहीं हो रहा है। अब देख लेते हैं थोड़ा सा फिलीपींस के मैप को।
अब देखो यहाँ पर आपके सामने मैप है और ये India वाला, इसको थोड़ा सा आप इग्नोर करो, ये हमारी टेरिटरी है, ठीक है। बाद में क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ये हमारी टेरिटरी है, पाकिस्तान और ये दिखाते हैं इंटरनेशनली, कोई इशू नहीं है हमारे को, पर ये हमारा है। ओके, देखिए यहाँ पर ये है फिलीपींस, इसको मुझे थोड़ा हाइड करने दो क्योंकि इशू आते हैं फिर बाद में, कोई नहीं। यहाँ पे देख सकते हो फिलीपींस, और फिलीपींस में इधर है पैसिफिक ओशियन और इधर ये फिलीपींस की खुद की फिलीपाइंस प्लेट जिसको बोलते हैं वो यहाँ पर ये आया है जो आप देख सकते हो, ठीक है। मैप को अच्छे से देखा करो भाई, मैं कितनी बार बता चुका हूँ, मैप इग्नोर नहीं करोगे चाहे कुछ भी हो जाए। ओके, चलते हैं फिर से वापस न्यूज़ पे। फिर बात आ जाती है यूएसए में नॉर्थ वेस्टर्न नॉर्थ अमेरिका की बात की जाए, ठीक है। North western North America, North America का मैप इस तरीके से आप देख सकते हो, ऐसे बना करके यूं ये फ्लोरिडा बन गया और ये यूएसए का हो गया, ठीक है। ये ऊपर ये इधर आ गया अलास्का, ये यूएसए, ये मैक्सिको, ये कनाडा। तो इधर वाले रीजन की बात हो रही है जो पैसिफिक के साथ में बॉर्डर शेयर करता है, वहाँ पर हीट वेव आई है जिसके चलते सौ से ज़्यादा लोगों की डेथ हो गई यूएस और कनाडा में। अब यहाँ पर ज़्यादा कुछ डिटेल नहीं बताई हुई है, एक्सट्रीम क्लाइमेटिक सिचुएशन बनी है जिसकी वजह से, जिसकी मेन वजह है क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, छियालीस डिग्री टेम्परेचर तक। अब वहाँ के लोग जो टेम्परेट क्लाइमेट में रह रहे हैं, बिल्कुल ठंडी क्लाइमेट रहती है थ्रू आउट ईयर, तो ऐसे में उनके बाद उनको यह झेलना बड़ी मुश्किल हो गया और उनकी डेथ हो गई ज़्यादातर की, ठीक है। बाकी पाकिस्तान वाला मुद्दा हम देख ही चुके हैं, और तो इस वर्ल्ड पेज पे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे चलते हैं। इकोनॉमी पेज पे आर्टिकल है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट जो कि आरबीआई के द्वारा दी गई है, और ये बोला जा रहा है देखो एक तो क्रेडिट डिमांड, लोग उधारी नहीं ले रहे हैं चाहे कितनी इंटरेस्ट रेट डाउन कर दो, क्योंकि लोगों के मन में डर बैठ गया है बहुत ज़्यादा कि लोन, एक तरफ तो बीमारी, दूसरी तरफ लोन अगर चुका नहीं पाए तो वो बर्बादी, तो ऐसे में लोन लेने से रिस्क ले ही नहीं रहे। रही सही में मार्केट में इतनी उमंग है ही नहीं, तो ऐसे में लोग इन्वेस्ट ही नहीं करना चाहते हैं कि भाई मार्केट में जब डिमांड ही नहीं है तो क्यों पैसा हमारा उलझाएं, और वो भी लोन लेकर के, बेवकूफ़ कौन है, वो वाली चीज़ है। तो आरबीआई ने देखो वार्निंग बेल रिंग की है और ये कहा है कि बैड लोन राइज होने वाले हैं और ज़्यादा स्ट्रेस है micro small and medium enterprise, medium small and micro enterprises पे। तो आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास जी ने अपनी स्टेटमेंट में कहा है, एक तो ये है कि जी बैड लोन है ना बैंकिंग सिस्टम में, वो अब राइज होने वाले हैं, सीवियर कंडीशन में पहुंच सकते हैं और लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट, ग्यारह पॉइंट दो दो परसेंट तक अभी तक बैड लोन हो सकता है, जिसमें अलग अलग सेगमेंट्स हैं, ठीक है। उन सेगमेंट्स में ना जाकर के पॉइंट इतना सही है कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट आरबीआई के द्वारा ये कहा है कि माइक्रो मैक्रो अगर स्ट्रेस की बात की जाए, मैक्रो स्ट्रेस टेस्ट जो किया गया कि हाँ जी नॉन परफॉर्मिंग एसेट कितने होने वाले हैं, तो मार्च 2021 में 7.48% थे, जो कि मार्च 2022 तक 9.8% तक बढ़ सकते हैं।
और अगर बुरी परिस्थिति रही तो 11.22% तक भी हमारे यहाँ पर जितना जो भी लोन दिया हुआ है बैंकों का, उस टोटल 100 रुपये में से 11.22 रुपये तो एकदम बैड बैंक बैड लोन हो जाएंगे, रिटर्न आने का स्कोप बिल्कुल ख़त्म। अब क्या है, जिनको लोन दिया है उनको बेचो, उनके एसेट्स बेचो, मैनेजमेंट चेंज करो, वो माथापच्ची और शुरू होने वाली है। एमएसएमईज़ के हाल सबसे ज़्यादा ख़राब हैं, ठीक है, तो ऐसे में बड़ी एक किल्लत चल रही है। एनपीएस का रेशो अलग अलग सेगमेंट में अलग अलग बताया जा रहा है क्योंकि ये डेटा चेंज होता रहता है। आप तो बस इतना सा है जो आपका ये है ना 2020-21 का इकोनॉमिक सर्वे, वो डेटा देखना, इस वो चीज़ आप रिवाइज भी कर लोगे, कोट भी कर दोगे ना आंसर राइटिंग में कि इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अकॉर्डिंग ये लिखा हुआ है, बड़ा अच्छा लगेगा कि हाँ वाकई में गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स को आप पढ़ते हो, समझ गए। क्योंकि ये डेटा क्या है, वेरी करता है। अभी ये फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट आई है अप्रैल मई की, अब आने वाले फिर क्वार्टर में और चेंज हो जाएगी, तो ये चेंज होता रहता है, इसमें इतना नहीं है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें हैं, एक तो क्या कोविड नाइन्टीन के चलते समस्या रही है, सेकेंड वेव आई बर्बाद कर दिया है। रिटेल सेगमेंट की बात करो, एमएसएमईज़ की बात करो, ये सारे बहुत ही बुरे तरीके से इस घात को झेल रहे हैं। और रही सही में जो डिमांड थी बोरोइंग्स की, उधार लेने वाली, बोलो वो भी डिटेरियोरेट हो रही है सिचुएशन के साथ साथ में, टाइम जैसे बीत रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि कोविड नाइन्टीन का तो हो ही गया सारा। बैंकों के पास में जो एसेट्स हैं, मतलब जो लोन दिया है बैंकों ने, उन लोन्स के अगेंस्ट में बैंकों के पास में कुछ पैसा तो होना चाहिए ना कि अगर वो लोन बर्बाद भी होते हैं तो वो झटका है वो झेल सकें। तो ऐसे में सी आर ए आर, जिसको बोला जाता है capital to risk weighted asset ratio, वो जो कि scheduled commercial bank, scheduled commercial bank कौन से हैं, जो कि आर बी आई एक्ट के शेड्यूल सेकंड में जो शेड्यूल टू में जो भी कॉमर्शियल बैंक्स एनलिस्टेड हैं उनको बोलते हैं शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स, ठीक है, जो गवर्नमेंट भी हो सकते हैं प्राइवेट भी हो सकते हैं, दोनों ध्यान रखें आप। तो वो अभी बढ़कर कितना हो गया 6.03%। और प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो की बात करें तो वो भी 68.86% हो गया मार्च 2021 में। अब अगर इन दोनों टर्म्स की बात करें कि सी आर ए आर और ये जो पी सी आर है ये क्या होता है, देखो सी आर ए आर को आप capital to risk weighted asset ratio या फिर इसको कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो के नाम से भी जाना जाता है। इसका मतलब क्या हो गया कि आर बी आई के द्वारा कुछ गाइडलाइंस दी जाती है और बैंकों को ये कहा जाता है कि आपने जितना कुछ भी लोन दिया हुआ है उनमें से अगर कोई भी लोन बर्बाद हो जाए, आपको रिटर्न ना ही मिले, तो उस लॉस को आप कॉम्पनसेट कैसे करोगे, उस शॉक को कैसे एब्जॉर्ब करोगे। उस शॉक के एब्जॉर्प्शन के लिए आपको कुछ अमाउंट अपने पास में रखना पड़ेगा कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो या capital to risk weighted asset ratio के तौर पे। वो कितना अभी ये बैंकों के पास में कितना है, 16.03। Capital to risk weighted asset ratio जो है इसका फॉर्मूला सिंपल सा क्या होता है कि बैंक की जितनी कैपिटल है उसका एग्रीगेट निकालो, डिवाइड कर दो जितनी भी रिस्क बनती है, रिस्क वेटेड एसेट है कि हाँ कोई भी लोन दिया हुआ है। अब देखो जी, आरबीआई से उधार लेते हैं बैंक, वो तो बैंकों की लाइबिलिटी है, बैंकों को चुकाना पड़ता है। बैंकों का एसेट क्या है? जो बैंक लोगों को लोन देते हैं, क्योंकि लोन से ही तो वो इंटरेस्ट कमाएंगे, और इंटरेस्ट कमाएंगे तभी तो अपनी एम्प्लॉयज़ हैं उनको पेमेंट कर पाएंगे और साथ में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मैनेज कर पाएंगे, प्रॉफिट गेन करेंगे, वो सारी चीज़ें। तो ऐसे में लोन जो होता है वो बैंकों के लिए एसेट का काम करता है। तो वही एसेट अगर रिस्क पे आ जाए, रिस्क भी तीन तरीके की हो सकती है, एक तो क्रेडिट रिस्क, एक मार्केट रिस्क, एक ऑपरेशनल रिस्क। तो ऐसे में जितना भी कैपिटल है बैंक का उसको आप डिवाइड कर दो एग्रीगेट रिस्क वेटेड एसेट से, तो ऐसे में आपके पास में आ जाएगा सी आर ए आर। तो ये क्या है कि एक तरीके का मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि आप इतना रुपया तो रखो ही कि मान लो कल को ना बैंक बर्बाद, वो लोन है जो आपने दिया वो रिटर्न भी नहीं आ रहा है, तो आप कम से कम शॉक को झेल लो। तो ये तो हो गया C R A R. P C R की बात करो तो प्रोविजन कवरेज रेशियो, इसका मतलब आप ये मानो कि बैंक भी तो कहीं ना कहीं से उधार लेकर के आते ही है ना पैसा। अब मार्केट से अगर पैसा लेकर के आ रहे हैं, चाहे वो बॉन्ड रिलीज करें, चाहे आरबीआई से उधार ले या बैंक कैसे भी करे व्यवस्था अपनी, तो उनको भी तो इंटरेस्ट रेट पे करनी पड़ती है कि नहीं। तो उसके लिए भी बैंकों को अपने पास में अलग से सेपरेट फंड रखना पड़ता है, जिसको बोला जाता है प्रोविजनिंग कवरेज रेशो, जिससे कि वो अपनी लाइबिलिटीज़ को पूरा कर सकें। वो भी बढ़कर के अब बैंकों के पास में कितना है, 68.86। तो बोला बैंक तो बैंकरप्ट नहीं होंगे, बैंक तो बैंकरन नहीं होंगे, बर्बाद नहीं होने वाले, पर स्ट्रेस जो है मार्केट में वो लगातार बनी हुई है, जो कि चिंता की बात है। फिर एक छोटी सी न्यूज़ है, आईटी हार्डवेयर पीएलआई जो प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम है उसमें दूसरी कंपनियां पार्टिसिपेट कर रही है, वो चीज़ें देख लेना आप, इतना कुछ काम का है नहीं। मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई की बात करें तो 11 मंथ लो लेवल पे चल रहा है। अब पीएमआई जो है वो रिलीज कौन करता है, ये है आईएचएस मार्केट, ये ध्यान रखें आप, परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स। इसके अलावा इकोनॉमी पेज पे डीजल और ये डिमांड बढ़ रही है, ये हमें पता ही है क्योंकि अब धीरे धीरे अनलॉक हो रही है इकोनॉमी। क्रिप्टो एक्सचेंज में देखो कमियां आ रही हैं, फ्लॉन्डर का मतलब होता है स्ट्रगल कर रहा है, क्योंकि इंटरनेशनली अब चाइना ने तो बिल्कुल ब्लैंकेट बैन कर दिया, दूसरा कोई भी कंट्री एंटरटेन नहीं कर रहा है, तो जिसने क्रिप्टो करेंसीज परचेज कर लिया वो क्रिप्टो करेंसीज में ट्रांजेक्शन करना चाहे उसको मुश्किलें आ रही हैं पैसा निकालने में। इसके अलावा OECD की मीटिंग में ये निकल के आया कि 130 कंट्रीज़ जो कि वर्ल्ड जीडीपी का लगभग 90% रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने जो 15% कॉर्पोरेट टैक्स जो फ्लॉट किया गया ना, ग्लोबल मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स, उसको एक्सेप्ट किया है। तो ऐसे में बताया गया कि 150 बिलियन डॉलर का additional global revenue tax revenue इकट्ठा होगा अगर ये 15% मिनिमम टैक्स वाला प्रोविजन इंप्लीमेंट कर दिया जाए। इससे क्या होगा, एक तो जो टैक्स हेवन्स है ना उन कंट्रीज़ की थोड़ी सी मुश्किलें बढ़ जाएंगी। जो बचे हुए कंट्रीज़ हैं ना वो टैक्स हेवन्स की, चाहे मॉरिशस की बात करो, चाहे आप इनमें से इधर नेदरलैंड्स की बात करो, साइप्रस की बात करो, या लग्जमबर्ग की बात करो, आयरलैंड, पनामा, ये छोटे कंट्रीज़, जहाँ पर क्या है, खुद की कोई इकोनॉमी नहीं है, दूसरी करेंसीज को फ्लॉट करते रहते हैं। जैसे अल सल्वाडोर ने अभी बिटकॉइन को अप्रूवल दे दिया लीगल टेंडर के तौर पे, तो वहाँ पर पहले यूएसए की करेंसी थी, खुद की कोई करेंसी नहीं थी। तो ऐसे में ये छोटे कंट्रीज तो देखो ऑब्जेक्ट कर सकते हैं, बाकी इंडिया जैसे बड़े कंट्रीज़ जिनमें ये बड़ी कंपनियाँ, ये टेक्निकल जाइंट कंपनीज पैसा कमाती हैं, उन उन कंट्रीज़ ने अप्रूवल दिया है। तो ऐसे में ये अपने आप में एनकरेजिंग चीज़ है। बाकी तो टाइम बताएगा कितना क्या कॉर्पोरेट टैक्स ये फाइनलाइज होता है। अर्जेंटीना ने तो ये कहा, बोला पंद्रह परसेंट नहीं बीस बाईस परसेंट करो, कमाइए। बस यही था पूरा इस डिस्कशन में। स्पोर्ट्स page पे कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट था नहीं, डिस्कशन में इतना ही है। Thank you.